अब आते हैं मोदी जी के ऊपर। अब देखो मोदी जी के चार्ट में कौन सा धन योग बन रहा है जो मैंने आपको लिखवाया है। तो हमने क्लियरली पढ़ा और यहाँ पे बहुत क्लियर है कि सैटर्न और वीनस का धन योग बन रहा है, ठीक है। अब मैंने क्या प्रो, कहा, प्रोफेशन को देखना है तो सैटर्न को पकड़ो, तो हमने मोदी जी के सैटर्न को पकड़ लिया, तो इनके प्रोफेशन के साथ ही पैसा है। और वीनस शुक्र क्या है? दौलत, शोहरत, आराम, सब चीजें, है ना। तो इनके चार्ट में सीधा सीधा ये बन गया। अब देखो वन सेवन के रूल से जुपिटर प्लस वीनस भी कनेक्टेड है आमने सामने, तो इनके पास तो धन योग आपको ऐसे ही दिख रहे होंगे फ्री फंड में, सामने के सामने। तो अब ये बताओ अभी तक कितना इतना इजी कहीं है किसी astrology ब्रांच में कि आप एक सेकंड में किसी को बता पाओ? पचास रूल लगाने पड़ते हैं आपको एक चीज की प्रेडिक्शन करने के लिए, है ना। अब इनका सैटर्न से मरकरी कनेक्टेड है, सैटर्न के साथ सन कनेक्टेड है, सैटर्न के साथ केतु कनेक्टेड है। तो देखो भाई, सन किसका कारक होता है? चमक धमक का, सरकार का, हाई पोजीशन का, हाई डेजिग्नेशन का। तो यानी कि प्रोफेशन से इनको सम्मान मिलेगा। मरकरी किसका कारक है? वाणी का कारक है, कम्युनिकेशन का। तो मन की बात से तो सबसे ज्यादा पॉपुलर है मोदी जी, बातचीत में अव्वल दर्जे के हैं, है ना। और जो पॉलिटिशियंस फेल हैं इसी कारण से फेल हैं कि वो अपनी बात को जनता के सामने क्लियरली नहीं रख पाते, है ना। तो यानी कि प्रोफेशन इनका बोलचाल से रिलेटेड भी होगा। मोदी जी कितने पॉपुलर हैं, हर एक कंट्री में इन्होंने कितने अच्छे रिलेशंस बनाए अपने बोलचाल के कारण, ठीक है। फिर सन प्लस केतु क्या होता है? ध्वजा योग। जिसका भी सन प्लस केतु चार्ट में कनेक्ट होता है वो होता है ध्वजा योग। ध्वजा योग मीन्स एक ऐसा आदमी जिसके नाम का झंडा लहरता हो। तो इनके नाम का झंडा लहरता है और ये जिस गाड़ी में बैठते हैं वहां पे भी झंडा लहरता है, है ना। तो ऐसे लोगों का नाम बहुत ज्यादा होता है। तो इनके चार्ट से हर एक चीज क्लियर है जो हमें दिखती है। तो ऐसे एक सेकंड में हम योग देख देख के किसी के बारे में भी कितनी भी predictions कर सकते हैं। अब आप लोग, कुछ लोग सोच रहे होंगे एक चार्ट ये है, एक चार्ट ये है। तो ये जो पहला चार्ट है जिसमें मैं कर्सर रोटेट कर रही हूँ, ये है नॉर्थ इंडियन चार्ट, और ये जो दूसरा चार्ट है ये है साउथ इंडियन चार्ट। हमें सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ इंडियन चार्ट पे फोकस करना है। ये बहुत सिंपल होता है, इजी होता है। इसी को ही हम लगन चार्ट बोलते हैं, इसी को ही हम डी वन चार्ट बोलते हैं, ठीक है। तो इसको हमें कंसीडर नहीं करना।